जय गुरु गोरखनाथ। असली प्रैक्टिकल टोटकों में आज आपके लिए लेके आए हैं कि किस तरह अगर आपके बच्चों की शादी में देरी हो रही है, बच्चे अच्छे पढ़ लिख गए हैं, अच्छी जॉब उन्हें लग गई है, लेकिन फिर भी किसी भी रीज़न से, किसी भी कारण से अगर आपके बच्चों की शादी समय पे नहीं हो पा रही है तो आप क्या करें? या तो कोई अच्छा वर नहीं मिल रहा है, या वधू नहीं मिल रही है, या कुछ और अड़चने उनके विवाह में आ रही हैं तो एक बड़ा ही आसान, छोटा लेकिन अचूक उपाय आपको बताएँगे, समझाएँगे। बच्चों के विवाह में बस अब और देरी नहीं। इस उपाय या टोटके को कीजिए और अपने बच्चों के विवाह को शीघ्र, अतिशीघ्र संपन्न कीजिए। इसमें आपको एक अनार की आवश्यकता होगी। अनार आपको अनार के पेड़ से तोड़ना है। कच्चा अनार, ध्यान दें, कच्चा अनार लेना है, परिपक्वता उसमें नहीं होनी चाहिए। कच्चे अनार से के साथ आपको एक सफ़ेद सूत का एक धागा लेना है, सफ़ेद सूत का एक धागा। इस सफ़ेद सूत के धागे को आप उस अनार में पिरो देंगे। आपको पिरो देना है अनार में। और फिर किसी पीपल किसी पीपल के वृक्ष में आपको जिस दिन भी करे, दिन के लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई भी दिन लें आप। पीपल की जड़ में उस सूत को बांधें और जो अनार उसमें पिरोया हुआ है उसको पीपल के ऊपर कहीं तने में स्थापित कर दें। इस तरह आपको ये विधि करनी है। इसके बाद उस पीपल की जड़ में एक लोटा जल चढ़ाकर अर्पित करके साबुत एक सवा मुट्ठी सवा मुट्ठी साबुत मूंग आपको उसमें अर्पित करने हैं।
इतनी सी विधि है। जिस दिन आप ये अनार वाली क्रिया करेंगे, उस दिन से अगले ग्यारह दिन तक आपको ये विधि करनी है। बस इतना सा उपाय आपको करना है। आपके बच्चों की शादी विवाह शीघ्र अतिशीघ्र होंगे और अच्छे घर में होंगे और सुख संपन्न से आप सुख संपन्न रहेंगे, सुख से अपना जीवन यापन करेंगे। ये देखिए, अनार का पौधा हम आपको दिखा देते हैं, अनार का वृक्ष। इस पे हमको कहीं कहीं फूल दिखाई दे रहे हैं। अभी इस पे अनार लगने शुरू हो जाएँगे। तो आपको कच्चे अनार का ही प्रयोग करना है, एक ही कच्चा अनार लेना है आपको। और उस कच्चे अनार में सफ़ेद सूत को पिरो देना है। सफ़ेद सूत आपको कच्चे अनार में पिरोना है। और तब उसको आप सूत को पीपल की जड़ में बांधेंगे और वहाँ पे रखेंगे। जैसे ये पीपल है, इस पीपल की जड़ में आप यहाँ पर सूत को बाँध दीजिए इसके चारों तरफ़ से, एक चक्कर काट कर सूत को यहाँ गेट बाँध दीजिए। बाकी जो अनार है वो पिरो रखा है आपने, उस अनार को आप यहाँ रख सकते हैं, ये जैसे स्थान है यहाँ पे रख दीजिए। बाकी जड़ में आपको एक लोटा जल और साबुत मूंग अर्पित करने हैं अगले ग्यारह दिन तक। ये छोटी सी विधि करनी है आपको, ये कीजिए और देखिए इस छोटी सी विधि का अद्भुत चमत्कार। बच्चों के विवाह की देरी में, बच्चों के विवाह में अब और देरी नहीं होगी, बस हो चुकी जितनी होनी थी। तो इस तरह एक छोटे से उपाय से बच्चों के विवाह में अब बस और देरी नहीं, झटपट कीजिए उनका विवाह और बना दीजिए उनकी शुभ और मंगलमय जिंदगी। एक इस एक छोटे से उपाय और टोटके से।
जन जन की भलाई के लिए आप इस वीडियो को अवश्य शेयर और लाइक कीजिए और हमसे जुड़े रहने के लिए आपको इस वीडियो को, इस चैनल को, असली प्रैक्टिकल टोटके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना होगा और इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय गुरु गोरखनाथ।